नमस्कार, मैं हूं Anju Pankaj, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। तो एक तरफ तो दिल्ली के सीएम arvind kejriwal को अंतरिम जमानत मिल गई शुक्रवार को और देर शाम वो अपने शीश महल में भी पहुंच गए और आज का दिन भर का उनका बहुत ही व्यस्त कार्यक्रम है। वो हनुमान मंदिर जाएंगे, उसके बाद एक बजे के आसपास प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उनके तथाकथित अंदाज वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी या सच में रिपोर्टर्स के बीच बैठकर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उनके सवालों के भी जवाब देंगे। और साथ ही साथ दूसरी तरफ इसी शराब घोटाले में तिहाड़ जेल में बंद kkavita की दिक्कतें बढ़ गई हैं। kkavita को 15 मार्च को हैदराबाद से ED ने गिरफ्तार किया था और उसके बाद से लगातार उनकी न्यायिक हिरासत बढ़ती जा रही है। वो सीबीआई की कस्टडी में भी रही और अब ED ने शुक्रवार को उनके खिलाफ सप्लीमेंट्री चार्जशीट राउज एवेन्यू कोर्ट में दायर कर दी है। एक बक्से में 224 पन्नों की चार्जशीट को लेकर ED के अधिकारी राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंचे थे और बताया जा रहा है कि तमाम तरह के दस्तावेज भी उस चार्जशीट के साथ कोर्ट में जमा करवाए गए हैं और 13 मई को जो स्पेशल जज है कावेरी बावेजा वो संज्ञान लेंगे और उसके बाद सप्लीमेंट्री चार्जशीट पर कार्रवाई होगी। इस सप्लीमेंट्री चार्जशीट में brs की नेता kkavita के अलावा भी चार और लोगों के नाम शामिल हैं, जिनमें चरणप्रीत सिंह है, अरविंद कुमार सिंह है, दामोदर शर्मा का नाम है और प्रिंस कुमार का नाम भी है। अब समझने की कोशिश करते हैं कि बाकी के चार लोग जो हैं इनमें सबसे पहले अरविंद कुमार सिंह कौन है, अरविंद कुमार सिंह की इस पूरे शराब घोटाले में क्या भूमिका रही है। दरअसल पिछले साल आपको याद दिला दूं कि सीबीआई ने अरविंद कुमार सिंह नाम के एक शख्स को गिरफ्तार किया था जो इंडिया अहेड नाम के एक न्यूज चैनल पर कमर्शियल हेड के तौर पर काम कर रहा था। सीबीआई के मुताबिक जून 2021 से जनवरी 2022 के बीच हवाला के जरिए पैसे के लेन देन में अरविंद कुमार सिंह की भूमिका थी। आरोप है कि अरविंद कुमार सिंह ने गोवा विधानसभा चुनाव के दौरान प्रचार का काम देख रही एक कंपनी तक हवाला के जरिए 17 करोड़ रुपए पहुंचाए। और ये कंपनी कौन थी? ये कंपनी चैरियट एडवर्टाइजर्स थी, राजेश जोशी की कंपनी थी, जिस कंपनी ने गोवा विधानसभा चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी के प्रचार प्रसार का कामकाज संभाला था। और आपको ये भी याद दिला दूं कि ये राजेश जोशी जो है इन्हें भी ED ने गिरफ्तार किया था, बाद में इन्हें जमानत पर रिहा कर दिया गया था। और राजेश जोशी पर यह भी आरोप है कि इनकी जो चैरिट एडवर्टाइजिंग कंपनी है, इसे 30 करोड़ रुपए का कैश भी दिया गया था। यानी कि हवाला के जरिए 30 करोड़ का कैश गोवा पहुंचाया गया था और वो कैश राजेश जोशी तक पहुंचाया गया था। और इनकी जो chariot productions private limited company है, उसके तहत रथ एडवर्टाइजिंग एक कंपनी है जिसने 30 करोड़ रुपए हवाला के जरिए रिसीव किए थे। ये आरोप राजेश जोशी पर है। आगे इस चार्जशीट में चनप्रीत सिंह का नाम भी है। चनप्रीत सिंह को अभी हाल ही में अप्रैल महीने में ही गिरफ्तार किया है ED ने, और तब से वो लगातार राज खोल रहा है कि कैसे कैसे हवाला ऑपरेटर्स की मदद से उसने पैसा गोवा तक पहुंचाया। और ये कहा जा रहा है ED की तरफ से कि ये जो चनप्रीत सिंह है, इसने 2022 के गोवा विधानसभा चुनाव के दौरान आपके लिए प्रचार करने वाले सर्वेक्षण कार्यकर्ताओं, क्षेत्र प्रबंधकों और अन्य लोगों को नकद भुगतान करने का प्रबंध किया था। यानी पैसे के प्रबंधन का सारा कामकाज जो था वो चनप्रीत सिंह संभाल रहा था। जो 100 करोड़ रुपए साउथ लॉबी से आम आदमी पार्टी को दिए गए थे, जिनका जिक्र K Kavitha ने किया है अपने बयान में, जो बयान ED को दिए गए हैं और उन बयानों का जिक्र इस चार्जशीट में है। ये जो supplementary chargesheet Rouse Avenue court में दायर की गई है ED की तरफ से, उसमें उन सारे बयानों का जिक्र है। तो जो 100 करोड़ रुपए साउथ लॉबी से आए थे, उसमें से 45 करोड़ रुपए गोवा विधानसभा चुनाव पर खर्च किए गए हैं और वो 45 करोड़ रुपए हवाला चैनल्स के जरिए ही गोवा तक पहुंचाए गए हैं। और उसमें चनप्रीत सिंह की अहम भूमिका है, अरविंद कुमार सिंह की अहम भूमिका है और प्रिंस कुमार की भी भूमिका है, क्योंकि प्रिंस कुमार जो है वो भी चनप्रीत सिंह के साथ काम कर रहा था। जांच के दौरान सीबीआई ने हवाला ऑपरेटर्स के रिकॉर्ड और व्हाट्सएप चैट के जरिए ये पता लगाया कि ये सारा पैसा राजेश जोशी की चैरिट एडवर्टाइजिंग तक पहुंचाया गया। यानी कि 30 करोड़ की बात हो रही है, वो राजेश जोशी की कंपनी तक पहुंचाए गए चनप्रीत सिंह की तरफ से, और 17 करोड़ रुपए अरविंद कुमार सिंह ने पहुंचाए राजेश जोशी तक। तो अब तक तो कुल 47 करोड़ रुपए की बात हो रही है। कहा यही जा रहा है कि 45 करोड़ खर्च किए गए, लेकिन ये राशि बढ़ भी सकती है, क्योंकि अरविंद कुमार सिंह पर 17 करोड़ रुपए हवाला ऑपरेटर्स के जरिए राजेश जोशी तक पहुंचाने का आरोप है और चनप्रीत सिंह ने 30 करोड़ रुपए हवाला रैकेट के जरिए राजेश जोशी की chariot productions private limited company तक पहुंचाए। अब आगे क्या रिश्ता है राजेश जोशी, चनप्रीत सिंह और प्रिंस कुमार का, वो भी समझने की जरूरत है। प्रिंस कुमार और चनप्रीत सिंह दोनों राजेश जोशी की चैरिट प्रोडक्शंस प्राइवेट लिमिटेड के कर्मचारी थे, उनके लिए काम कर रहे थे।
राजीव मोडंकर ये एक और शख्स है जिसे चरणप्रीत सिंह ने गोवा में चुनाव अभियान पर काम करने के लिए खास तौर पर लगाया था। हालांकि इस सप्लीमेंट्री चार्जशीट में राजीव मोडंकर का नाम नहीं है, लेकिन ये भी गोवा में पैसे के लेन देन को किस तरीके से आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं तक या जो उनके वॉलंटियर्स थे या फिर जो विधायक का चुनाव वहां पर लड़ रहे थे आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार, उन तक पैसा कैसे पहुंचाया जाए, उसका सारा तामझाम चरणप्रीत सिंह के साथ प्रिंस कुमार और साथ ही साथ राजीव मोडंकर संभाल रहे थे। और फिर ED ने इस सप्लीमेंट्री चार्जशीट में यह भी खुलासा किया है कि साउथ लॉबी से मिले पैसे से सर्वे टीमों का हिस्सा रहे वॉलंटियर्स को भी बाकायदा 70 लाख रुपए का भुगतान किया गया और ये भुगतान विजय नायर ने किया था। वो विजय नायर जो arvind kejriwal के खासम खास है, इतने खासम खास है कि वो कैबिनेट स्तर के मंत्री को मिलने वाले बंगले में रहते थे। और विजय नायर arvind kejriwal के लिए कितने महत्वपूर्ण थे, इस बात का अंदाजा इससे भी लगाया जा सकता है कि जब विजय नायर को सीबीआई ने गिरफ्तार किया था तो उसके बाद बाकायदा आधी रात को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी आम आदमी पार्टी के नेताओं की तरफ से और ये कहा गया था कि ये गिरफ्तारी बिना आधार के हुई है, बिना किसी ठोस सबूतों की हुई है। और विजय नायर साउथ लॉबी और आम आदमी पार्टी के बीच की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है, पैसे का सारा लेन देन वही देख रहे थे। तो जो पैसा हवाला ऑपरेटर्स के जरिए गोवा में पहुंचाया जा रहा था राजेश जोशी की कंपनी तक, उस पैसे को अलग-अलग लोगों तक कैसे पहुंचाना है उसका सारा कामकाज विजय नायर देख रहा था। और सबसे अहम बात यह है कि ये जो पैसा था ये किश्तों में पहुंचाया गया है गोवा। 45 करोड़ रुपए हवाला के जरिए गोवा पहुंचाए गए। गोवा चुनाव में कई किश्तों में हवाला के जरिए ये पैसे पहुंचाए गए और इसके बारे में हवाला ऑपरेटर्स ने भी ED को बयान दिए हैं, सारी जानकारी दी है कि कब कहां कैसे ये पैसे वहां पहुंचाए गए। और फिर पिछले साल नवंबर महीने में तेलंगाना में कम से कम 22 ऐसे हवाला ऑपरेटर्स थे जिनसे पूछताछ की थी ED की टीम ने और इनसे इस सारी मनी ट्रेल के बारे में जानकारी मिली थी कि कैसे 100 करोड़ रुपए जो है उनमें से 45 करोड़ गोवा तक पहुंचाए गए और फिर बाकी राज्यों में जहां-जहां विधानसभा चुनाव हुए वहां पर भी ये पैसा पहुंचाया गया। और चूंकि पैसा सारा तेलंगाना से हैदराबाद से पहुंचाया गया तो इसलिए वहां पर जो हवाला ऑपरेटर्स हैं उनके बयान भी बहुत महत्वपूर्ण थे और उनमें से ही बहुत से हवाला ऑपरेटर्स ने ये जानकारी भी ED को दी थी कि कुछ पैसा जो है वो चार्टर्ड फ्लाइट से भी दिल्ली भेजा गया है। इस बीच एक और शख्स को ED ने गिरफ्तार किया है जो 18वीं गिरफ्तारी बताई जा रही है। वो शख्स है विनोद चौहान, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि अभिषेक बोनापल्ली के कहने पर उसने दिल्ली में दो अलग-अलग जगहों से नकदी से भरे चार बैग इकट्ठा किए थे और उनको भी गोवा पहुंचाया था। तो अब क्या ये वही पैसा है जो चार्टर्ड प्लेन से दिल्ली लाया गया था और फिर उसे दिल्ली से डिस्पोज ऑफ किया गया? तो क्या ये पैसे जो विनोद चौहान ने कलेक्ट किए थे अभिषेक बोनापल्ली के कहने पर, क्या ये पैसे गोवा भेजे गए या फिर बाकी के राज्यों में भेजे गए? इसके बारे में ईडी विनोद चौहान से जानकारी हासिल कर रही है। विनोद चौहान ईडी की कस्टडी में है और वो भी राज खोल रहा है। और फिर चरणप्रीत सिंह ने ये जानकारी भी ईडी को दी है कि गोवा विधानसभा चुनाव के दौरान जब दौरे पर आए थे arvind kejriwal तो सेवन स्टार होटल में ठहरे थे और वहां पर भी जो पूरा बिल है वो चरणप्रीत सिंह ने चुकाया, यानी कि जो कैश उसके पास था उस कैश से वो भुगतान किया गया है। इसके सबूत भी ईडी के पास है। तो अभी ये जो सप्लीमेंट्री चार्जशीट है ये kkavita के खिलाफ दायर हुई है और इन बाकी चार आरोपियों के खिलाफ, और kkavita के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग की धारा 45 और 44 एक के तहत आरोप तय किए गए हैं। तो कहने का मतलब यह है कि kkavita की दिक्कतें तो बढ़ गई, लेकिन पहले गुरुवार को यह कहा जा रहा था कि शुक्रवार को arvind kejriwal के खिलाफ भी ED supplementary chargesheet Rouse Avenue court में दायर करेगी। साथ ही साथ ये भी खबरें थी कि आम आदमी पार्टी को भी आरोपी बनाया जा सकता है। लेकिन supreme court में शुक्रवार को दिन में जो घटनाक्रम हुआ जिसके तहत supreme court ने arvind kejriwal को अंतरिम जमानत दे दी, हालांकि ईडी ने पुरजोर कोशिश की थी, तमाम तरह की दलीलें supreme court में रखी थी। गुरुवार को 44 पन्नों का हलफनामा भी दायर किया था और ये गुहार लगाई थी supreme court से कि इस तरह से arvind kejriwal को अंतरिम जमानत देकर वो एक गलत परंपरा की शुरुआत कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद arvind kejriwal को 21 दिन की अंतरिम जमानत दे दी गई। 1 जून तक उन्हें जमानत मिली है और 2 जून को वो फिर से सरेंडर करेंगे। तो इस दौरान arvind kejriwal के खिलाफ 21 मई से पहले पहले ईडी की टीम राउज एवेन्यू कोर्ट में सप्लीमेंट्री चार्जशीट दायर करेगी, क्योंकि नियम कायदों के हिसाब से 60 दिन के अंदर, यानी कि आरोपी को गिरफ्तार करने के 60 दिन के अंदर चार्जशीट दायर करनी होती है। तो kkavita को 15 मार्च को गिरफ्तार किया गया था और 15 मई से पहले पहले हर हाल में उनके खिलाफ ईडी को चार्जशीट दायर करनी थी। तो ईडी ने कल चार्जशीट दायर कर दी है और arvind kejriwal के मामले में अभी ईडी के पास 21 मई तक का समय है। तो 21 मई से पहले किसी भी दिन ईडी arvind kejriwal के खिलाफ भी चार्जशीट दायर कर देगी। और खबर यही है कि उस सप्लीमेंट्री चार्जशीट में आम आदमी पार्टी को भी आरोपी बनाया जाएगा और अगर ऐसा होता है तो अंतरिम जमानत पर चल रहे arvind kejriwal की दिक्कतें बढ़ जाएंगी और 2 जून को उनको हर हाल में तिहाड़ जेल में सरेंडर करना ही है। तो कहा जा सकता है कि फिलहाल तो arvind kejriwal को राहत मिली है, लेकिन ये राहत कुछ दिन की है। कहते हैं ना, बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो नरसों, उसे कटना ही है। तो arvind kejriwal अभी सिर्फ खैरात में मिली अंतरिम जमानत पर बाहर है, सिर्फ चुनाव प्रचार के लिए।
आरोपों से मुक्त नहीं हुए हैं, दोष मुक्त नहीं हुए हैं। उन्होंने जो ईडी की कस्टडी को चुनौती दी है supreme court में, उस पर सुनवाई होनी है। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि arvind kejriwal के खिलाफ सप्लीमेंट्री चार्जशीट राउज एवेन्यू कोर्ट में ईडी किस दिन दायर करती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा समर्थन दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम और जय श्री राम।